अज़ाब में सामाजिक मुद्दों की बात की एक मुद्दा जो कुछ लोग कहते हैं कि सामाजिक है ही नहीं सिर्फ उचाला जा रहा है वो है और कुछ लोग कहते हैं बहुत सीरियस मुद्दा है वो है जबरन धर्मांतरन का और उस पे राजनीती भी होती है क्या इस तरह की बाते हैं क्योंकि 36 गड़ राज्य में भी बार-बार उखता है ये चुनाओं में लोगों पर असर डालती हैं जब आप लोगों पर जाते हैं तो क्या कहते हैं देखिए एक चीज़ है कि धर्मांतरन का मुद्दा जो है ये भारती जनता पार्टी की द्वारा थोपा गया मु कि उसके पहले उतने नहीं थे और उसके बाद नहीं गए सबसे ज्यादा बना उनके समय में अब कोई भी आस्था का जो केंद्र है उता बनेगा जब उसके मानने वाले रहेंगे मैं हिंदु हूँ तो मैं मंदिर बनाओंगा तो पहले हिंदु होना जरूरी नहीं तब तो मंदिर बनेगा कोई यदि सिख है सिख होना जरूरी तब तो हां गुरुद्वारा बनेगा तो उसी प्रकार चर्च तब बनेगा जब वहां उसके मानने वाले लोग होंगे तो सबसे ज़्यादा चर्च की समय बना भारती जनता पार्टिक समय इसका मत्ता भी है कि धर्मांतरन उसके समय ज़्यादा हुआ जब इस आखड़े बात करता हुँ तो चूपो जाते हैं दूसरी बात यह है धर्मांतरन का मुद्धा जो है आखिर ये सुक्रित कहा सोगा राश्फ़ति वास्ताक्सर से तो सरकार केंद्रे किस की है भई क्यों नीं कर लेते डिली श्टिंग का मामला हो जाहए धर्मांतरन का मामला हो ये केंद्र के भी से पुरे देश में लागू कर ले ना भारती जन्ता पार्टी यहां क्यों हला कर रहे हैं लोकसभा अभी आने वाला है उसमें बिल आए पारित करें लागू कर दें अर्वेज दिली सरकार ने सुप्रीम कोड ने कहा कि आपको ट्रांसफर करने का अधिकार है द कि अध्य देश को या फिर लोग सब आत पारित के हशाक्षरनी होगा तो यह के और राजने के तो धितर्म छ pacing और आप सबाटी चूट doet को रशंच्छा कि वाड़ UGSp inear Ш shade तायक था वो लब जिहाद वाला मामला था। मैं बोला ही इसके। बई गड़ीब लोगों के बीच में दि हो जाए प्रेम तो जिहाद हो गया और इनके घर के बच्चे करते हैं तो क्या होता है फिर लब हो जाता है। कि अंधोलन क्या गरीब परवार के मतब गरीब लोग ही इनके राजनीती खत्यार है और इसके घर के बच्चे करते हैं उसमें आंधोलन क्यों नहीं करते हैं भारती जनतापारि बड़े नियता की बेटी शाधी सुधा बेटी दुसरे घर में बैठी हुँ है एक मुसलमान के घर में उसमें अंधोलन क्यों नहींकर अपर उसमें चूप हो जाते हैं जितने बड़े नेता थे, कोई दिल्ली में, कोई मंत्री बनाए, कोई सांसद बनाए, कोई इधायक बनाए, तुँ वहां क्यों अंदोलन नहीं करते, आम जन्तों बता रहे हैं कि आप नहीं कर सकते, इनको अधिकार है लब जिहाद करने का, यह करेंगे, जितने बड़े नेत भारती जंता पाड़ी देखो, लाइन से, मैं नाम किसी इक नहीं ले रहा हूँ, सब बड़े नेता हूँ के दमान आपको मिल जाएंगे, उसमें अंदोलन देश पर भी क्यों नहीं होता, मेरा सवाल यह है, तो हम तो महात्मा गांधी क मानने वाले हैं, करने से पहले, बोलने से पहले करने, काम करके बताओ, तो गांधी जी काते हैं, मेरा जीवानी मेरा संदेश है, तो हम लोग उस प्रकार से नहीं है, मतब परुप देश कुसल भाउते रहे, आपके लिए दूसरी और मेरे लिए दूसरा, अभी कानून देख लिजिए, टेनी मिसरा के लिए अलग, आम जनता के लिए अलग, वो क्या भूसन है, ब्रिजभूसन के लिए अलग, और पहलवानों के लिए अलग, तो यह नहीं चलना चाहिए, आप सप्तम हैं, सासन में हैं, तो जो आपक्षा आप दूसरूस करते हैं वो आपको आपको विहार वैसी होना चाहिए आप कह रहे हैं कि 36 गड़ में बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है क्या यही वज़ा है कि आप ये भी कहते हैं कि E.D. की कारवाई इसलिए हो रही है ये वो E.T. कारवाई इसलिए बोलते हैं कि हमारे इस भर से किसी चुनाओ लड़ेंगे भाई वो तोम बूत में नहीं जाएगा वो जिलवाने वो करवाई कर सकते हैं iievous तो आरिया प्रच नो शू शर्थ सकते हैं गिरप्दार कर अधार चाला सकते बदनाना में कर सकते हैं लेकिन आप दात है कि नहीं पॉर्ची जंदा पार्टी लोंकि जाना पड़ेगा ना मध्दाथ के पार अशुषिक जाना पड़ेगा सु करें और यह उ ziemlich खरस के स्चु परिवारवाद कारोप लगाते हैं लोग बचत रात मिनाज सिंग की बेटा विधायक है वसंदुरा राज एक बेटा भी राजनितीम है परिवारवादी जोते रहादे सिंधा जी का आप ले आए ले आए ना और एक को मंत्री बना दिए उत्तर प्रेजिस में हमारे पार्टी बें सुहें सकता हूँ तो यह परुवार वात के किवल आरोप लगाते हैं वो किवल गांधी इनको तकलिब गंधी परवाद सहीं इनको तकलीप गंधी 750 जब्सेट चाहिए हो इंद्रे जी हो चाहिग राजी जी जी चाहिए प्रयांका जीब तकलीप हुए उसे, और जहां तक मेरी बात है, तो मैंने तो भी ऐसा है कि मेरे बच्चों को मैंने पढ़ा लिखा दिया, मैं किसान हो तो मैंने भी बेटे कि मैंने खेती किसानी सीखा दिया है, उसी साधी कर दी, अब वो सुतंत रहें, को राजनिती माया है, कि ना आए, वो जाने उसका काम जाने मैंने तुसको पालक के हैसे पिता के हैसे मैंने उसको पढ़ने लिखने के लिए पूरा उसर दे दिया अपने जो पारमपरी जो धंदा है खेती उसको मैंने सिखा दिया वी स्कूल के समय से भेद दिया था खेत पर एक ही लड़का है तीन लड़किया है से हैं और सब अपने इस्टेब्ली से हैं उसके बाद आगे क्या करनाना है अपने जीफिवन के बार्व हुनकुनिन्प Alors लेने का है और कि दो बच्चों को अपने रेहें बारे फैसलब लेने का अलिकार नहीं ही है तो गलत है न उसक्षाम है